एम्स में 50 से ज़ादा जो डॉक्टर है और स्ताफ कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं एम्स के 35 डॉक्टर कोरोना पॉजिटिव हो गए हैं एम्स के 15 सुरक्षा कर्मी भी कोविट पॉजिटिव पाए गए इसे के साथ दिली के सर गंगाराम अस्पदाल के 37 डॉक्टर कोव लगवा चुके हैं पहले इसी के साथ इसके बाद भी अब यहां पर कोविक पॉजिटीव यहां पर निकल कर सामने आ रहे हैं जो कि सरकार की चिंदा और जादा बढ़ा रहे हैं एंसीडी के दो डॉक्टर भी कोर्ना पॉजिटिव पाए गये हैं इस वक्त हम आपको दा रहे हैं और इसी पर जादा जानकारी के साथ सयोगे अनिल सिंह हमारे साथ जोड़ गए हैं अनिल यहां पर वो डॉक्टर जो की दौनों डोस लगवा चुके हैं इसके बाद यह समझ के से अब यह खबरे आ रही है कि दोनों डोस लेने के बावजूद भी डॉक्टर से दुबारा से संकर्मित हो रही हैं अपने आप में चिंता का विशा है कि आखे दोनों डोस लेने के क्योंकि अब लोगों को जो सबसे पहले दी गई थी वो प्रोना वार्योर्स को दी लगी है कि क्या वैक्सिन लगाने के बावजूद भी अगर इस तरीकििसे को लोगों को हो रहा यह संकर्मित हो रहे हैं चिंता का विश्या है कि आगे वैक्सिनेशन करवाने के बावजूर भी क्योंकि एक तरफ कि यह कहा जा रहा है कि आप ज्यादा ज्यादा वैक्सिन का लगवाई है या ना लगवाई है क्ए एक तरह हो रहा है कि वैक्सिन लग्वाने के लोग आ रहे हैं तो यह कहिन अधी चंटा कोषिशा सरकार के साथ आम जंता के लिए भी बनता जा रहा है। अनिल बहुत शोक्रिया आपका जादा जानकारी के लिए तो यहां पर जो डॉक्टर है वो पॉजिटिव पाई जा रहे हैं इसे के साथ चिंता और जादा बढ़ गई यह चिंता इसलिए भी लास्मी है क्योंकि यहां पर यह घौर करने वाली बात है जो फ्रेंट लाइन वर कि वो भी कोविट पॉजिटिव पाई जा रहे हैं इस भी चहांपर लोगों के मन में अप्शंका जरूर हो रही है